साथियों, SD24 के इंटेलेक्चुअल ऑडियंस, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप जहां भी होंगे खैर आफियत से होंगे। लंबे इंतज़ार और एक हफ्ते के बैन के बाद हम आपके बीच फिर हाजिर हुए हैं। आप देख रहे हैं SD24, मैं हुमैरा कुरैशी। फिलिस्तीन में क़यामत, खून की नदियां, आंसुओं के सैलाब, लाशों के अंबार, चारों तरफ हाहाकार, रोती बिलखती जिंदगियां, सिसकती मासूम सांसें, कराहती बुजुर्गों की हड्डियां, उजड़े आशियाने, कब्रिस्तान सी बस्तियां, आसमान से बरसता बारूद, ज़मीनों से चलती गोलियां। फिजिकली और दिमागी तौर पर थक चुके दसवीं बार विस्थापित होते लोग। अबू उबैदा के वीडियो और फिलिस्तीन की सटीक जानकारी और इसराइल के जरिए शुरू फिलिस्तीन में नस्लकुशी की खबरों से आहत हुए यूट्यूब ने हमें एक हफ्ते के लिए बैन कर दिया था और हमेशा के लिए आपके SD24 channel का मोनेटाइजेशन को बंद कर दिया गया है। इसका हमें कोई गम नहीं है और ना ही हमारे परिवार में किसी को मलाल है और ना ही चैनल के नुकसान से हमारा दर्द बढ़ा है और ना कोई चैनल के मोनेटाइजेशन बैन की वजह से अफसुर्दा है और ना ही हमने यूट्यूब को ज़िंदगी बना लिया है कि सारा परिवार खाना पीना छोड़ दे और मातम मनाता बैठ जाए, क्योंकि मुसलमान कभी हारते नहीं हैं। फ़िलिस्तीन के मुसलमानों ने अपना सब कुछ खो दिया, फिर भी वे मातम नहीं मना रहे, बल्कि इसे अल्लाह की आजमाइश जानकर तकबीर की आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। कम से कम हमें उनसे थोड़ा सा इस्लाम सीखने की ज़रूरत है। रही बात आप तक जानकारी पहुंचने की, तो एक और चैनल है, उसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपदा में आप हमसे जुड़े रहें। तो चलते हैं आज की खबर पर। तीन दिनों से इसराइल का पीएम नेतन्याहू अमेरिका के दौरे पर है। 24 जुलाई को war criminal Netanyahu American Congress की सभा को संबोधित कर रहा था। उसी वक्त हजारों यहूदियों ने नारे लगाते हुए फिलिस्तीन में युद्ध रोकने और अमेरिका के जरिए सप्लाई होने वाले हथियार की आपूर्ति रोकने की मांग करते हुए प्रोटेस्ट शुरू कर दिया। इसके बाद जोसेफ बाइडेन की वॉशिंगटन पुलिस ने 500 यहूदियों को गिरफ्तार कर लिया है। यहूदियों ने भरी सभा में नेतन्याहू को उनका यानी यहूदियों का नाम इस्तेमाल करने से मना किया और बताया कि यहूदियों का ज़ायनिस्ट से कोई संबंध नहीं है, यहूदियों के नाम पर हो रहे कत्लेआम को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और नेतन्याहू को यहूदी राष्ट्र का प्रधानमंत्री मानने से इनकार कर दिया। यहूदी दुनिया की एक बहुत बड़ी साजिशकर्ता कौम है, इनका एतबार नहीं किया जा सकता। लेकिन इतना ज़रूर है कि यहूदियों के इस प्रोटेस्ट से नेतन्याहू और इजराइल का बहुत बड़ा नुकसान हुआ।
जिस दिन हमने ऐलान किया, उसी दिन हमारे चैनल को एक हफ्ते के लिए बैन कर दिया गया और मोनेटाइजेशन तीन महीनों के लिए बंद कर दिया गया। खैर, हम कहाँ रुकने वाले हैं। तौहीद इलेक्ट्रिकल्स से फारूक जमादार साहब, हदीस उल्लाह साहब समेत उन सभी का शुक्रिया, जिन्होंने गज़ा इमरजेंसी रिलीफ के लिए छोटे बड़े अमाउंट भेजे हैं। S D twenty four news को मिला फिनेंशियल सपोर्ट और यूट्यूब के सभी सोर्सेज से जमा तेरह जुलाई से बारह अगस्त तक की इमदाद यूएनआरडब्ल्यूए के जरिए फिलिस्तीन पहुंचाई जाएगी। कल तेईस जुलाई को इजरायली यानी गैरकानूनी कब्जे वाली सेना ने यूनिसेफ के काफिले पर खुलेआम गोलीबारी शुरू कर दी। फिलिस्तीन में आज भी इजराइल का आतंक जारी है। सात अक्टूबर से अब तक कम से कम दो सौ अठहत्तर एड वर्कर्स शहीद हो चुके हैं, जिनमें से दो सौ इकहत्तर फिलिस्तीनी थे। 500 हेल्थ वर्कर और उन्नासी सिविल डिफेंस एम्प्लॉई ड्यूटी पर रहते हुए शहीद हुए। लगभग सभी फिलिस्तीनी थे। एक सौ नब्बे यूएनआरडब्ल्यूए एस्टैब्लिशमेंट और एक सौ इकतीस एम्बुलेंस को अमेरिका के बारूद से इजरायली सेना ने निशाना बनाया। हर अस्पताल और हेल्थ सेंटर पर जानबूझकर हमला किया गया, जिनमें से कुछ पूरी तरह से तबाह हो गए तो कुछ आधे अधूरे बचे हैं और सभी सेवा से बाहर है। इन अस्पतालों में शहीद हेल्थ वर्कर लगभग अनपेड फिलिस्तीनी थे। गजा में कुल एक सौ इकसठ पत्रकार शहीद हुए हैं। अमेरिकी बारूद ने इजराइल के जरिए हर किसी को निशाना बनाया गया। आज के हालात ऐसे हैं कि गजा में कोई इंटरनेशनल मीडिया एंट्री नहीं कर सकता। जो खबरें हम तक पहुंच रही हैं, वे जंपर खेलकर अपनी पहचान छिपाए पत्रकारों और यूएनआरडब्ल्यूए के जरिए पहुंचती रही है। हमें गजा के पूरे बुनियादी ढांचे के सिस्टमैटिक तबाही के बारे में बात करते रहना चाहिए, खासकर जब मीडिया इस विषय पर खामोश है। ये थी आज की इन्फॉर्मेटिव, knowledgeable जानकारी। तो मिलते हैं ऐसे ही information, news and accurate analysis के साथ Fox News India पर। तब तक के लिए फ़ी अमान। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ SD24।